Hello everyone, my name is Deepika Mishra and welcome to my channel. तो आज स्टूडेंट्स मैं आप लोग को क्लास नाइन्थ का सिलेबस साइंस का फुल डिटेल में बताऊंगी जो CBSE पैटर्न का है। ओके, तो सबसे पहले क्लास एट तक तो आप लोगों ने साइंस पूरा मिक्सअप करके पढ़ा है, का इसका मतलब है कि सारा एक साथ ही पढ़ा है। वहाँ आपको जैसे नाइन्थ में फिजिक्स है, केमिस्ट्री है और बायोलॉजी है, इस टाइप में अलग से कोई नॉलेज नहीं दी जाती है। मगर जब का आप लोग क्लास एट से नाइन्थ की ओर आगे बढ़ते हैं तो आपको ये नई चीज़ पता होती है कि जो हमारा साइंस है वो थ्री पार्ट में डिवाइड होता है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। तो चलिए आज जो हम लोग का नाइन्थ क्लास में आते हैं तो हमेशा साइंस जो है वो थ्री पार्ट में, यहीं से साइंस जो है वो थ्री पार्ट में डिवाइड हो जाती है। तो चलिए जानते हैं वो थ्री पार्ट कौन से हैं वीडियो में। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि फर्स्ट, फर्स्ट की तो जितने चैप्टर हैं वो चैप्टर कौन-कौन से हैं। इससे पहले आप लोग जान लीजिए कि पेपर में सत्तर, सत्तर नंबर जो हैं वो थ्योरी आती है, सत्तर नंबर की थ्योरी आती है और तीस नंबर आपको प्रैक्टिकल में दिया जाता है। तो प्रैक्टिकल नंबर तो आपको स्कूल से दिए जाते हैं और जो थ्योरी बेसिस होता है वो आपको खुद जो आपके चैप्टर हैं वो सब पढ़ के आपको एग्ज़ाम दे के लाना होता है। तो इसी प्रकार हम लोग क्लास नाइन्थ का जो सिलेबस है CBSE का उसको फुल डिटेल में जानेंगे। तो चलिए एक एक चैप्टर को आप जान लीजिए कि एक एक चैप्टर जो है वो कौन सा है। तो चैप्टर नंबर फर्स्ट है हमारा matter in our surrounding. Okay, second chapter है it's matter around is pure. Third है एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स। फोर्थ है structure of the atoms. Fifth है the fundamental unit of life. Six है टिश्यू। सेवन है डिस्कवरी इन लिविंग ऑर्गेनिज्म। पहले आप लोग जितने चैप्टर हैं जान लीजिए, फिर मैं आपको बताऊंगी कि इसमें कौन सा चैप्टर, कौन सा चैप्टर बायोलॉजी है, कौन सा आपका केमिस्ट्री है और कौन सा आपका फिजिक्स है। ओके, ये आठ चैप्टर हुए। अब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर को जानेंगे, चैप्टर नंबर नाइन। अब हम लोग चैप्टर नंबर नाइन को जान लेते हैं। तो चैप्टर नम-, सॉरी, चैप्टर नंबर एट आपका है मोशन और एट है force and law of motion. Ten है ग्रेविटेशन एंड इलेवेंथ है वर्क एंड एनर्जी, ट्वेल्थ है साउंड, और नेक्स्ट है आपका why do you fail L I, next है नेचुरल रिसोर्सेज, फिर है importance of food resources. Okay, तो ये जो टोटल पंद्रह चैप्टर हैं ये हमारे नाइन्थ में इतना आपको पढ़ना है। इन्हीं पंद्रह चैप्टर में आपके कुछ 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 चैप्टर केमिस्ट्री के हैं, कुछ फिजिक्स के हैं, कुछ बायोलॉजी के हैं। चलिए फिर आप लोग जानिए कि कौन से क्वेश्चन इसमें केमिस्ट्री के हैं। तो सबसे पहले इसमें मैटर इन आवर सराउंडिंग, ये आपका केमिस्ट्री से बिलोंग करता है। It matter around as pure, ये भी आपका केमिस्ट्री से बिलोंग करता है। ओके, और एटम्स एंड मॉलिक्यूल, ये भी आपका केमिस्ट्री से बिलोंग करता है। फिर नेक्स्ट है स्ट्रक्चर ऑफ द एटम. तो ये सब जो हैं आपके केमिस्ट्री के चैप्टर्स हैं। और इसके अलावा एक चैप्टर और है केमिस्ट्री का, आप लोग नोट करना चाहें तो नोट कर सकते हैं कि ये जो पांचों चारों चैप्टर हैं ये केमिस्ट्री का है। और एक जो चैप्टर ये है लास्ट चैप्टर हमारा, लास्ट चैप्टर ये है हमारा इम्पोर्टेंस इन फूड रिसोर्सेज, ये आपका केमिस्ट्री का है। तो केमिस्ट्री के कुल पाँच चैप्टर हैं, तो पंद्रह चैप्टर जो इसमें है, जिसमें पाँच हम लोग का बायोलॉजी, पाँच फिजिक्स और पाँच केमिस्ट्री है। तो ये पाँच आपके हुए क्या बोलते हैं केमिस्ट्री के। अब आप, अब आप लोग बायोलॉजी के चैप्टर को जानेंगे कि कौन-कौन से बायोलॉजी के चैप्टर हैं। तो बायोलॉजी के चैप्टर हैं आपके the fundamental unit of life, tissue, discovery is in living organism. तो ये तीन चैप्टर हुए। अब दो चैप्टर और हैं, आप लोग नोट भी कर सकते हैं। और ये है, और जो चैप्टर है आपका बायोलॉजी से, वो पहले मैंने आपको जो बता दिए तीन तो वो हो गए, और आपके दो चैप्टर्स यहाँ हैं, natural resources, why do you fail L I, तो ये आपके बायोलॉजी के चैप्टर हो गए। ओके, अब आप लोग जितने चैप्टर बचे वो फिजिक्स के हो गए। अब फिजिक्स के भी चैप्टर जान लीजिए कि कौन-कौन से फिजिक्स के हैं। तो फिजिक्स के जो चैप्टर हैं आपके वो ये हैं, एक है तो मोशन, सेकंड है force and law of motion, ten है ग्रेविटेशन एंड इलेवन है वर्क एंड एनर्जी एंड है साउंड। तो ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये जो पांच चैप्टर हैं ये आपके फिज़िक्स के हो गए। तो आशा है कि आप लोगों ने जान लिया होगा कि आपको आपके कौन से चैप्टर फिजिक्स से बिलोंग करते हैं, कौन से केमिस्ट्री से बिलोंग करते हैं और कौन से बायोलॉजी से बिलोंग करते हैं। अगर इससे रिलेटेड आपको कुछ भी पूछना है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो केमिस्ट्री सिलेबस में पहले केमिस्ट्री के चैप्टर्स दिए गए हैं कुछ, फिर बायोलॉजी के, फिर फिजिक्स के, और कुछ चैप्टर्स को मिक्सअप कर दिया गया है। तो यही है हमारा CBSE board, CBSE board का सिलेबस क्लास नाइन्थ का। ओके, अगर इससे रिलेटेड आपको कुछ भी पूछना है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Thank you, thanks for watching.